दोस्तों, Paper plate business एक ऐसा business है कि कोई भी उस business को आराम से कर सकता है, लेकिन लोग परेशान हो जाते हैं बेसिक जानकारी को लेके। उनको पता नहीं होता है क्योंकि छोटी छोटी सी जो प्रॉब्लम होती है उससे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाता है। तो इस आज के वीडियो में हम इस ऐसी एक प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे जिससे आपको जान के बहुत ही हैरानी होगी कि इतना छोटा सा प्रॉब्लम को लेकर के लोग कितना परेशान होते हैं, लेकिन लोगों को आइडिया नहीं लग पाता कि उसमें क्या करना चाहिए। वो या तो Hydraulic Machine हो या Crank Machine, दोनों में वो प्रॉब्लम लोगों को फेस करना होता है। तो आज हम ऐसी ही प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे और आपको हम बताएंगे कि कैसे उसको ठीक करना है और छोटी सी प्रॉब्लम को लेकर कितना परेशानी हो जाता है, वो आप लोग अगर इस business को करते हैं तो आपको पता होगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, Paper plate business में जो भी प्रॉब्लम होती है हम कोशिश करते हैं कि सारा प्रॉब्लम का सलूशन हम आप लोग को दे दें वीडियो के माध्यम से, और बहुत हद तक हम दे भी चुके हैं, जो कि आप लोग खुद बता सकते हैं कि जितना हम अपने चैनल पे Paper plate से जुड़ी जानकारी देते हैं उतना कोई भी नहीं देता है, क्योंकि हमारा जो है वो बेसिक काम ये हो गया और प्रैक्टिकल हम इस पर रोज़ करते हैं, तो इसलिए हमें इसमें ज़्यादा आइडिया होता है। और बेसिक जानकारी नहीं होने की वजह से बहुत लोग इस काम को करके परेशान होते हैं और काम को फिर बंद भी कर देते हैं। तो आज हम ऐसी ही एक जानकारी आपको देंगे जो कि बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, क्योंकि वो जो है वो बहुत ज़्यादा लोगों को परेशान करती है। जब भी हम मशीन चलाते हैं तो पेपर पीछे से मेरा बार बार टूट जाता है। जैसे अभी आप मशीन में देख रहे हैं डाई में कि बिल्कुल ही आराम से पेपर आ रहा है और ये चल भी रहा है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम कब होता है, जब पीछे से पेपर बार बार टूट जाता है तब दिक्कत होता है, बार बार उठ के पेपर लगाना होता है और वैसे में वो फिर दिक्कत भी बढ़ जाता है। तो आज हम आपको दिखाएंगे कि इसको कैसे ठीक करना है।
तो जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरा ये मशीन में पेपर चल रहा है और इसमें भी वही प्रॉब्लम हो रहा था जो हम आपको बता रहे हैं। बार बार ये मेरा पेपर टूटता था। तो टूटने के कारण क्या था कि जैसे मशीन खींचता है पेपर को तो ये रोल जो है वो ज़्यादा घूम जाता था, मतलब पेपर ढीला होता था ज़्यादा। और जब फिर नेक्स्ट टाइम फिर मशीन खींचता तो जब मशीन पेपर जब खींचता है तो ये झटका मार के टूट जाता है। तो वो आपको ठीक करने का ये जो जरिया हम निकाले हैं, रास्ता हम निकाले हैं, इसमें क्या करना है कि एक रस्सी जहाँ पंखा मेरा लगा होता है वहाँ पे बांध के उसमें नीचे एक पाँच किलो वेट कम से कम होना चाहिए एक रोल के ऊपर।
पाँच से छः किलो वेट अगर आप रोल पे डालते हैं तो वो मशीन में जो है आपको ब्रेक का काम करती है। जैसे गाड़ी में ब्रेक लगने पे वहीं रुक जाएगा गाड़ी, सेम उसी प्रकार यदि हम इसमें वज़न डालते हैं तो रोल मेरा उतना ही खुलेगा जितना का मशीन खींचेगा। जितना मशीन को ज़रूरत होगा, जितना वो अपने तरफ में खींचेगा, रोल उतना ही खुलेगा। देखिए हम एक बेलन ही लटका दिए, मेरा एक बेलन ख़राब हो गया था मशीन का, तो वो बेलन ही हम लटका दिए हैं। तो यदि इसमें ब्रेक लग जाएगा तो पेपर कम खींचेगा, और जब पेपर कम खींचेगा तो जो बीच में लटकने वाला होता है कि पेपर लटक जाता है बिना ब्रेक का, तो वो टूटने का कारण वही होता है कि जब हम इसमें कुछ लट नहीं वज़न देते हैं तो ये रोल जो है फ्री रहता है, फ्री रहता है। जब मशीन खींचता है तो एक राउंड मशीन खींचा, एक राउंड ये अपने आप घूम जाता है, तो पेपर बीच में लटक गया, और जब लटक गया दोबारा फिर मशीन खींचा तो वो टूट गया। तो यही कारण होता है पेपर को बार बार टूटने का। तो यदि आप इस तरह से रस्सी बांध के नीचे वज़न कुछ लटका देते हैं तो वो आपका प्रॉब्लम दूर हो जाएगा। और रस्सी बांधने में भी एक प्रॉब्लम आपको होगा कि वो बार बार रस्सी भी घिस के टूट जाता है। तो उससे बेटर है कि जैसे मशीन का बेल्ट ख़राब होता है तो बेल्ट को हम लोग फेंक देते हैं। हम क्या किए कि उस बेल्ट को ही बीच से काट के बेल्ट लंबा हो गया और उसी बेल्ट को बांध के लटका दिए ताकि मेरा वो बेल्ट भी ना टूटे। और बार बार रस्सी अगर हम बांधते हैं तो बार बार रस्सी टूट जाता है, तो हर वक्त हमें रस्सी को चेंज करना पड़ता है। अब ये बेल्ट लटका दिए हैं तो मेरा चेंज नहीं करना पड़ेगा। तो इस तरह से यदि आप काम करते हैं तो आपका भी प्रॉब्लम दूर हो सकता है। तो उम्मीद है कि आपको इस वीडियो में ये प्रॉब्लम तो दूर हो गया होगा। तो अगर यदि आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इसी तरह का वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।